हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से A.S. ACADEMY में। दोस्तों आज हम आपके लिए फिर से तीसरे नंबर का वीडियोस लाए हैं जिसमें हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों Hindi vyakaran के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों जो पिछले कई वर्षों से पूछे जा रहे हैं, बहुत ही आईएमपी है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना और ये वीडियो जरूर आपकी परीक्षा में मदद करेगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, क्योंकि देखिएगा दोस्तों यदि हम इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आप एक शेयर तो कर ही सकते हैं दोस्तों, क्योंकि शेयर करने से आपका जाता तो कुछ नहीं है दोस्तों, लेकिन हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं इसलिए आप उनको शेयर कर रहे हैं। दोस्तों क्वेश्चन क्रमांक हम पहला देखते हैं, इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है। आपको इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप देखना है, तो इंद्र का क्या होगा स्त्रीलिंग? इंद्रा हो नहीं सकता, इंद्राणी हो नहीं सकता, इंद्रानी और इंद्राणी है ना। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर हो जाएगा, यानी इंद्राणी आपका स्त्रीलिंग में आता है। ठीक है, तो इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग होगा इंद्राणी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? दाता। अब दाता का छात्री, दात्र और छाती और दात्री। तो दोस्तों दात्री आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, यानी इसका स्त्रीलिंग होगा दा-, दात्री डी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है। अब नेता, नेता क्या है? पुल्लिंग, तो नेता का स्त्रीलिंग क्या होगा? नेतिन हो नहीं सकता, नेतृ हो नहीं सकता, नेताजी हो नहीं सकता, तो क्या होगा? नेता का नेति। ऑप्शन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी नीति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ऊ ध्वनि का उच्चारण क्या है दोस्तों? आप इसको देखिएगा एक बार फिर से उच्चारण कीजिए। ऊ, ऊ, ऊ कहाँ से आ रही? ऊ यानी तालू से, ऊ यानी तालू से। तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों ऊ, एक बार फिर से देखें, ऊ किससे आ रही? तालू से आ रही। ऊ, ओष्ठ, कंठ, कंठ, दंतालु, मतलब ऊ, ऊ, ऊ आपकी जो दोस्तों आ रही है कंठ से आ रही है ना। तो दोस्तों ऊ आपको कंठ से आ रही है, ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों हम इसका। जा इसका उच्चारण स्थान क्या है? जा का जो उच्चारण स्थान है दोस्तों, जा का उच्चारण स्थान क्या है? जा का उच्चारण स्थान है आपका दोस्तों क्या होगा? जा कहाँ से उच्चारित हो रहा है? जा कहाँ से हो रहा है? देखिएगा एक बार, जा, जा तालू से हो रहा है ना। तो ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर तालू से हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रचना की दृष्टि से शब्द कितने प्रकार के होते हैं? शब्दों के जो भेद होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? ये मैं पहले भी आपको बता चुका कि रचना के आधार पर जो शब्दों के भेद होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के तो आप सभी को पता होगा कि संज्ञा के पांच भेद होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा और संज्ञा के पांच भेद होते हैं। ठीक है, विकारी और अविकारी शब्दों के कितने भेद होते हैं? विकारी और अविकारी शब्दों के कितने भेद होते हैं दोस्तों? ध्यान रखना, विकारी और अविकारी शब्दों के जो भेद होते हैं आठ भेद होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञा कितने भेद होते हैं, यानी संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तो संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि संज्ञा के पांच भेद होते हैं, ध्यान रखना, संज्ञा के आपके कितने होते हैं? पांच भेद। तो ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर सही हो जाएगा। रचना की दृष्टि से शब्द कितने भेद होते हैं? शब्दों के कितने भेद होते हैं रचना की दृष्टि से? तो शब्दों के जो भेद होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? महाशय, महाशय का महाशया, जब महाशया होता है ना, महाशया, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? नायक का, नायक का नायिका, नायिका, नायिका और नायिका। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, नायिका, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? अध्यापक का अध्यापिका, अध्यापकी और अध्यापका और अध्यापिकी। तो दोस्तों इसमें कौन सा हो जाएगा? अध्यापिकी तो होगा नहीं, अध्यापिका। तो ऑप्शन नंबर आपका ए आंसर सही हो जाएगा, अध्यापिका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माँ ने बच्चों को सुलाया, इस वाक्य में को किस कारक की विभक्ति है? माँ ने बच्चे को सुलाया, इस वाक्य में को, जो को आ रहा है वो किस की विभक्ति है? तो इसमें किसकी होना चाहिए? कर, माँ ने बच्चे को, यानी कर्ता ने कर्म को, तो इधर हो जाएगा कर्म को, यानी ध्यान रखना कर्म को, कर्म के बाद आए को, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी कर्म को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, इस वाक्य में किस कारक की विभक्ति? वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, समझना, वह कुल्हाड़ी से, कर्ता ने कर्म को करण से, करण से, तो दोस्तों करण के बाद क्या आया? से, तो यहाँ क्या आ जाएगा? से के क्या होगा आपका होगा दोस्तों कौन सा, कौन सा हो जाएगा इधर पे? करण से, ठीक है, क्लियर। तो आपका ऑप्शन नंबर सी आंसर सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे आपका, प्रत्येक समास है, यानी प्रत्येक समास है, प्रत्येक समास में कौन सा होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर अव्ययभाव समास, यानी अव्ययभाव समास, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरंगा है कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों तिरंगा आपका कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है? कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या हो सकता है? कवित्री, कवियाणी, कवित्री और इनमें से कोई नहीं। तो कवि यत्री, कवयित्री, तो ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्या का स्त्रीलिंग रूप क्या है? सूर्या, सूर्याणी, सूरी, सूरा और सूर्या। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, सूर्य का सूर्या, यानी कि डी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेड़ से फल गिरा, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? अब पेड़ से फल गिरा यानी कर्ता ने कर्म को करण से, है ना, करण से, अब अपादान से मान। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही हो जाएगा, यानी अपादान से मान। तो इसमें पेड़ से, से यानी अपादान से, तो अपादान इसका सही आंसर होगा, ठीक है। झूठ मत बोलो, इस वाक्य में मत कौन सा निपात है? सीमा बोधक, अवधारणा बोधक और तुलना बोधक और निषेधा निषेधा निषेध बोधक। तो दोस्तों इसमें आपका कौन सा ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, निषेध बोधक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, तुम्हें राम के आने पर प्रतीक्षा, तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, इस वाक्य में तक कौन सा निपात है? निषेधात्मक निपात, नकारात्मक निपात, बलदायक निपात और इनमें से कोई नहीं। तो वो बोला तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, मतलब इधर पर होगी बोल रहा मतलब बल दे रहा है, वो उसको फोर्स कर रहा है, प्रेशर डाल रहा है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर सही हुआ, यानी बलदायक निपात होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, पशु पक्षी ही अपना हित समझते हैं, इस वाक्य में कौन सा निपात है? पशु पक्षी ही अपना हित समझते हैं। तो अब दोस्तों समझते हैं तो इसमें आधारबोधक, बलदायक, अवधारण बोधक और तुलना बोधक। पशु पक्षी, पशु और पक्षी ही, पशु पक्षी ही अपना हित समझते हैं, इस वाक्य में कौन सा निपात है? तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, लेकिन इसका एक थोड़ा सा डाउट है आंसर है, इसमें तुलना बोधक भी हो सकता है, तो थोड़ा सा आप समझ लेना, इसमें कहीं गलती हो तो मुझे कमेंट करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काश आज वर्षा होती, इस वाक्य में कौन, काश कौन सा निपात है? काश यानी आधारबोधक, सीमाबोधक, विस्मयबोधक, अवधारण बोधक, यानी काश आज वर्षा होती, फाइनली बट काश आज वर्षा होती। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका सही, यानी विस्मयाबोधक इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, निपात कितने प्रकार के होते हैं? तो ध्यान रखना निपात भैया नौ प्रकार के होते हैं, ठीक है। निपात कितने प्रकार के होते हैं? नौ प्रकार के होते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? दीर्घ यानी दैत्य, महर्षि, दैत्यारी, सूर्योदय और देवेंद्र, देवधन इंद्र, महर्षि, दैत्य, दैत्य धन अरि, दैत्य में आ आ रहा है और अरि में भी आ रहा है, तो यहाँ हो जाएगा दीर्घ संधि। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा, बी आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है? वृद्धि संधि का सदैव, परमोदार्य, ग्रुप देश और जलोद। तो दोस्तों इसमें आपका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? ग्रुप, ग्रुप देश। ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही होगा, ये उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट है आपका इत्यादि का संधि विच्छेद है। इत्यादि का संधि विच्छेद क्या है? इत्यादि का इत धन यदि, इति धन आदि, इति धन यदि, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका आंसर कौन सा होगा? इति धन आदि होता है इत्यादि का, इति धन आदि, यानी ऑप्शन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा? बी आंसर सही होगा, इति धन आदि। ठीक है, सन्मति का सही संधि विच्छेद है। सन्मति का सही संधि विच्छेद क्या है? सन्मति का सत धन मति, सन्मति का होता है सत धन मति, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होगा, सत धन मति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदैव में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? सदैव यानी सदैव में कौन सी संधि होती है? सत धन इव। अब इव सत में आ रहा है और ये आ रहा है, तो इव इसमें हो जाएगी आपकी स्वर संधि, यानी ऑप्शन नंबर आपका ये सही आंसर होगा। ठीक है, शुद्ध वाक्य, शुद्ध शब्द कौन सा है? शुद्ध शब्द सच, सच्चिदानंद, सच्चिदानंद और सचतानंद, सच्चिदानंद। तो इसमें होगा सच्चिदानंद। दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर सही होगा, सच्चिदानंद। ठीक है, बी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है, अगर मगर, अगर मगर करना का अर्थ है, अगर मगर करना का अर्थ क्या है? कपट करना, बहाने बनाना, इधर उधर की बात करना, व्यर्थ समय गंवाना। तो दोस्तों अगर मगर की बात हो जाती है बहाने बनाना, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाल बजाना का अर्थ है, गाल बजाना, गाल बजाना मतलब क्या होता है? पिटाई करना, गाली देना, ढोंग करना, ढींग हाँकना, क्रोधित होना, है ना, मतलब ढींग हाँकना, गाल बजाना यानी वालदू का ढींग हाँकना है। ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर सही होगा। व्याकरण जानने वाला वाक्य के लिए एक शब्द है। व्याकरण जानने वाला का वाक्य के लिए एक शब्द कौन सा है? व्याकरण विशेषज्ञ, व्याकरण का पंडित, व्याकरण और व्याकरण ज्ञाता।
तो दोस्तों व्याकरण, तो ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर सही होगा, ठीक है, जो व्याकरण जानता है। उर्वरा शब्द के लिए वाक्यांश है, उर्वरा शब्द के लिए ऊसर भूमि, समतल भूमि, बंजर भूमि, उपजाऊ। उर्वरा, उर्वरा का मतलब होता है जो उपजाऊ भूमि होती है उसे बोलते हैं उपजाऊ भूमि के लिए बोलते हैं उर्वरा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उत धन हार से उतार, उद्धार, उदार और आहार। तो उत धन हार से बनेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी उद्धार, आपका सही आंसर बी होगा, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विसर्ग संधि है? विसर्ग संधि दोस्तों किसमें होगी आपकी? नरेंद्र, सज्जन, सदैव, अत, अत धन यो, अत धन यो, इधर पे होगी विसर्ग संधि, यानी इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका कौन सा? डी आंसर सदी, डी आंसर सही होगा, ठीक है, डी आंसर आपका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि है? सप्तऋषि, सत्कार, हिमालय और निराधार। तो सत धन कार, इनमें इसमें होगी कौन सी आपकी व्यंजन संधि? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, सत्कार में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवन का सही संधि विच्छेद है। पौधन, पधन अवन, पौधन अन, पौधन अन, पाधन वन। तो पौधन अन, तो ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, इनमें से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है? संयोग, पवन, नमस्कार, मनोहर। तो ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर पौधन अना, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, ये स्वर संधि का उदाहरण है। तो दोस्तों इधर पे हमने देखिएगा सारे 40 क्वेश्चन देख लिए हैं और 40 क्वेश्चन ही बहुत ही आईएमपी थे। और मेरा आपसे बिल्कुल फिर से एक बार कह दूं, प्लीज़ वीडियो को शेयर और लाइक जरूर कर देना। और यदि आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं रोज़ ऐसे ही आईएमपी क्वेश्चन के वीडियोस लाता हूं जो आपके लिए परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों अपना बहुत ख्याल रखिएगा, जब तक के लिए नमस्कार, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।